गोस्पैट और आतंगवाद से हिंद की सेना सिर्फ जमु कश्मीर में ही दो-दो हाथ नहीं कर रही बलकि देश के पूरवोत्तर में भी कुछ ऐसी साज़िश की तैयारी है क्योंकि पूरवोत्तर में बैठे पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी पी एले को इस बात का डर लगने लगा है कि भारती सेना उस पर हमला कर सकती है और इसलिए वो सुरक्षावलों पर हमले की नई तैयारी करने में जुट गया है जम्मु कश्मीर में आतंकियों का सफाया पाकिस्तान और आतंक के सरगनाओं को बेचैन कर रहा है लेकिन ये बेचैनी हजारों किनोमिटर दूर पूरवत्तर में भी महसूस की जा रही है सूत्रों के मुताबिक नॉर्थ इस्ट के उग्रवादी गुट पीले यानि पीपल्स लेबरेशन आर्वी को इस बात का डर सता रहा है कि कश्मीर में आतंगवाद पर काबू करने के बाद अब भारतिय सेना नॉर्थ इस्ट में बड़ी कारवाई कर सकती है सुरक्षा एजेंसियों की रिपोर्ट के मुताबिक पीले मनिपूर में अपनी ताकत बढ़ाने में लगा हुआ है सूत्रों के मुताबिक सुरक्षा एजेंसियों को ये जानकारी मिली थी कि मनिपूर के उग्रवादी गुठ पीले सेना पर हमला करने की साजी सुरच रहा है साथ ही पीले मनिपूर के कई इलाकों को अशांत करने की प्लाइनिंग भी कर रहा है खास कर मनिपूर के चंदेल और चूरा चंदरपुर जिलों में सुरक्षा बलों को निशाना बनाने की साजिस रची जा रही है इसके लिए पियले को चीन से हतियार और विसफोटक के साथ आर्थिक मदद भी मिल रही है पिछले साल 13 नवंबर को सेना के काफिले पर घात लगा कर हुए उग्रवादी हमले की जिम्मेदारी मनिपूर में सक्री ये पियले ने लिठी उग्रवादी संगठन पियले जानता है कि अगर उसकी हर देश विरोधी स्राजिश नाकाम होगी अगर उसने अशांती फैला ने यहिंसक हमले की कोशिश की तो सुरक्षा बल उसके खिलाफ कड़ी कारवाई करेंगे भारती सेना के संभावित एक्षन से खुद को बचाने के लिए वो खुद अपने कैंपों के बाहर माइन्स बिचा रहा है 13 नौवंबर को मनीपूर के चुराचंदपूर डिस्टिक में एक कैराना हमला किया था उसकी जिम्यदारी ली थी जिसमें की आसाम राइफल के एक अधिकारी उनके परिवार के सदर्श्य और अन्य जवानों को अपनी सहादत देने पड़ी थी और जाहिर है कि इस कैराना हमला करने के बाद ये जो पियले है वो वर्तमान समय में इस बात को लेकर के भैभीत है कि भारती सेना उनके उपर कोई जवाबी कारवाई कर सकती है केंद्रिय सुरक्षा में तैनात एक अधिकारी के मताबिक उगरवादी संगठन पियले के पास छैसो से साथ सो करीब हाथियार बंद उगरवादी है भारत मियानमार से सटे मियानमार के इलाकों में उसके कैम्प है जब भी इन गुटों पर सेना कारवाई करती है ये उगरवादी मियामार के सीमा में दाखिल हो जाते हैं बियरो रिपोर्ट जी मीडिया आतंक के खिलाफ मिल रही हर काम्याबी सुरक्षबलों के होसले को और बाहा रही है लेकिन सीमा पार बैठा पाकिस्तान बार बार ये कोशश कर रहा है कि आतंक वाद की आग बुझ ना पाए इसलिए पाकिस्तान लगातार साज़श करता है मगर पाखिस्तान को नहीं पता कि हिंदुस्तान उसकी हर चाल का जवाब देने के लिए तैयार बैठा है जमु कश्मीर में आतंग की आग अब लगभग ठंडी पर चुकी है और जो चिंगारिया बच गई हैं उन्हें भी सुरक्षबल जल्द बुझा देंगे लेकिन सीमा पार बैठे आतंग की सरगना और उन्हें पालने वाला पाकिस्तान इस बात से परिशान है क्योंकि अब उनकी साजिश हकीकत बनने से पहले ही खत्म की जा रही है BSF के मुताबिक ये खूफिया सूचना मिली है कि 26 जनवरी से पहले आतंकियों के लॉंच पैट पर गतिविधिया बढ़ी है पाकिस्तान सीमा पार से आतंक वादियों को भेज रहा है जमुकश्मीर में हथियारों और नशीले पदार्थों की तसकरी करने की पूरी कोशिश की जा रही है घुसपैट ये ठंड में कोहरे का फैदा उठा कर सीमा पार कर भारत में घुसने की कोशिश कर रहे है हालकि B.S.F. अधिकारियों का कहना है कि देश की सेना घुसपैट की कड़ी निगरानी कर रही है सोमुआर को अंतरास्ट्रिय सीमा पर दो अलग अलग घटनाओं में सुरक्षा बलों ने घुसपैट की कोशिश नाकाम कर दी सुरक्षा बलों को हंतियारों और नशीले पदार्थों की एक बड़ी खेप भी मिली है जिससे ये तो साफ है कि सीमा पार से जम्मू कश्मीर के हालात अई स्थिर करने की कोशिश की जा रही है सोमुआरको ग्रिहमंत्री अमितर शाह ने भी MSC यानी मल्टी एजेंसी सेंटर से जुड़े अधिकारियों की बैठक बुलाई थी ये बैठक राज्यों के साथ खुप्या इंपुट को बहतर तरीके से श्यर करने और खुप्या तंत्र को मजबूत करने को लेकर होती है इसे करना पड़े भारत अपनी जीरो टॉलरेंस की नीती पर कायम है आतंक्यों के हर कोशिश और उन्हें पनाह देने वालों के इरादे कभी काम्याब नहीं होंगे Bureau Report Z Media प्रिज्दी प्रिय्ट प्रिम्याब एवलेवल बादे अप्स्टोर नीज़ और अप्स्टोर दोनलोड़ इननाव